राजन विचारे जी को वोट नरेंद्र मोदी जी के नाम पे मिले थे। अब साथ उन्होंने छोड़ा तो गद्दार कौन हुआ? आपने वोट लिए मोदी जी के नाम पे और बाद में छोड़े तो गद्दार कौन हुआ, ये मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है। मीरा भाईंदर हो चाहे थाने बेलापुर, इन सबने आपको मोदी जी के नाम पे वोट दिए, कोई ने आपके नाम पे वोट नहीं दिए। और अभी आपको आपके चुनाव के बाद पता चल ही जाएगा कि यार ये मेरा वजूद नहीं था, ये मोदी जी का वजूद था।
मुस्लिम अगर गलती करता है, गुनाह करता है या फिर किसी के साथ जाति करता है और वो दूसरा हिंदू है, तो सारे लोग जो है उस पूरे मुस्लिम कौम को गलत समझना शुरू कर देते हैं। तो कहीं वही नहीं होता है कि जो लोग बीजेपी से जुड़े हुए हैं वो बार बार जब मुस्लिम को टारगेट करते हैं, मुस्लिम के बारे में बोलते हैं, तो वो ये सोचते हैं कि नहीं हमारे लिए पूरी की पूरी बीजेपी ही गलत है।
ऐसा नहीं है, देखिए देखिए अगर किसी के साथ अन्याय होगा तो मैं वो उसके साथ खड़ा ही रहने वाला हूँ, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो चाहे अन्य कौम हो।
राइट राइट।
अगर हिंदू के साथ अन्याय हुआ है और उसके साथ खड़ा है और करने वाला मुस्लिम है तो उस समय ऐसा दिखाया जाता है कि हिंदू मुस्लिम विरोधक है कि क्या है। कांग्रेसी जान बूझ बूझ के उस बातों को बड़ा कर करके दिखाता है, क्योंकि उनको पता है कि उनका वोट बैंक माइनॉरिटी है और मोदी जी को पता है कि उनका वोट बैंक देश का विकास, देश का भविष्य है। क्या वंदे भारत ट्रेन हुई तो उसके अंदर क्या जाति धर्म के हिसाब से लोग सफ़र करेंगे? कल इस शहर में मेट्रो शुरू होगी तो क्या जाति धर्म के हिसाब से ट्रैवल करेंगे? देश में अगर सड़कें बन रही है तो उस पर क्या कोई विशेष जाति का व्यक्ति चलेगा? मोदी जी ने तो जो बनाया सभी के लिए बनाया। तो एम्स की बात करें, अब मैं उदाहरण देता हूँ, मोदी जी ने मेडिकल पॉलिसी लाई आयुष्मान भारत, वो सभी के लिए। वो ऐसा है क्या कि हिंदू को मिलेगा, मुस्लिम को नहीं मिलेगा, क्रिश्चियन को नहीं मिलेगा, इसको सभी को मिलता है। जो ज़रूरतमंद है, जो जो चीज़ें देश में हो रही है, मुझे भी वही सुविधा मिलती है जो मोदी जी कर रहे हैं। अगर किसी चीज़ से नुकसान होता है तो मुझे भी नुकसान होता है, केवल मुस्लिम को नहीं होता है। तो ये जातिवाद की बात ही नहीं है।
ग्यारह तारीख की जो नरेश म्हस्के जी की रैली निकली, आप चुनाव जीत चुके हैं ऐसी लग रही थी, लेकिन उसमें एक चीज और कहा जा रहा है कि भीड़ कुछ बुलाई भी गई थी, इस पे क्या है?
देखिए, हर बार वो वैसे ही कहा जाता है भीड़ बुलाई गई थी, भीड़ बुलाई गई थी। कहाँ मिलती है भीड़ बुलाने के लिए? कोई मिलती नहीं है। एक दो आदमी हो, दस आदमी हो, बीस आदमी हो, सौ आदमी हो, पाँच सौ आदमी हो, हज़ारों की संख्या में कोई भीड़ नहीं बुलाई जाती है, एक नंबर वन। और बुलाई जाती तो वो भी बुला लेवे, बुलाई जाती तो वो भी बुला लेवे। हर व्यक्ति चाहता है कि अच्छा उम्मीदवार जीते और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हो। अब उनके साथ कोई नहीं है तो इसका मतलब वो भीड़ बुलाई गई, ये गलत है। दूसरी बात आपने जो कहा कि जो उत्साह रैली थी, तो पूरे देश में वो वातावरण है, पूरे देश में वो वातावरण है कि जहाँ एनडीए की बात आती है, बीजेपी की बात आती है, लोग उत्साहित होते हैं, लोग आशीर्वाद देते हैं। कई सारे लोगों को तो आपने देखा होगा आंख में उनके आंसू आ जाते ऐसे प्रचार के समय। ऐसे भी कई सारे किस्से, कई सारे लोग आशीर्वाद देते।
तो ये स्वाभाविक है कि मोदी जी ने जिस हिसाब से आम आदमी के लिए काम किया है, गरीबों के लिए काम किया है, धर्म की रक्षा के लिए किया है, फिर चाहे बॉर्डर की बात हो, देश की बात हो, तो इन सब क्षेत्र में उन्होंने काम किया, केवल एक क्षेत्र में काम नहीं किया। तो स्वाभाविक है कि इस तरह का जन समर्थन उनको मिलना ही है।
आप बात कर रहे हो डेवलपमेंट की, अगर मैं बात करूं राजन विचारे जी की, दो टर्म से वो एमपी हैं और वो दो टर्म से एमपी तब हैं जब आप लोगों ने ही, आप लोगों का भी समर्थन था, आप लोग उनके लिए ही वोट मांगते थे। अगर विकास नहीं किया होता उन्होंने कुछ, तो पाँच साल बाद उनको हटा देते थे। अब दस साल बाद चूंकि वो एनडीए का हिस्सा नहीं है, इसलिए आप चाहते हो कि नरेश मस्के जी जीते, इस पे क्या कहेंगे?
देखिए ऐसा है, मैं उस पर टीका टिप्पणी भी मैंने की नहीं, मैं सिंपली कह रहा हूँ नरेंद्र मोदी जी को जिताना है। मस्के संजीव नाइक भी होते, मस्के भी होते, आप भी होते, तब भी उतनी ताकत से हम भी काम करते और जनता भी समर्थन करती, क्योंकि लीडर कौन है, देश कौन चलाने वाला है। कांग्रेस और एनसीपी जब सिंबल पे टिकट मांग रहे तो व्यक्ति पे थोड़ी मांग रहे, वो भी कांग्रेस और सिंबल पे मांग रहे ना। तो स्वाभाविक है कि जब देश की बात आती है तो व्यक्ति से ज़्यादा देश का लीडर कौन है, नेतृत्व कौन कर रहा है, कौन सी पार्टी कर रही है, इसके ऊपर जनता का समर्थन होता है। जब कॉरपोरेशन का होता है तो व्यक्तिगत आता है। अब रहा सवाल आपके काम की बात की एग्जाम्पल कि राजन विचारे इस कोविड के अंदर पूरे समय गायब रहे, एक बार भी कोविड में अगर आपने उनको देखा तो बताइए, वो अपने घर में बैठे हुए थे।
नरेश मस्के अब एनडीए का एक हिस्सा बन चुके हैं, यानी अब लोग जो देख रहे हैं वो नरेश मस्के जी को नहीं देख रहे हैं, नरेंद्र मोदी जी का फेस देख रहे हैं, ऐसा ही नरेंद्र मेहता जी का कहना है, राइट? और इसी वजह से इन कुछ ही दिनों में नरेश मस्के जी मीरा भाईंदर में पॉपुलर हो गए।
से अगर मेरी बात करो तो मैं मीरा भाईंदर में लोग मुझे जानते होंगे, थाना में कम जानते, नहीं मुंबई में। उसी तरह नरेश मस्के जी थाने जैसे शहर के मेयर के, थाना इस जिला के अंदर थाना बहुत बड़ा शहर है, उसके वो मेयर रह चुके, नगर सेवक रहे, मेयर रहे, तो उनका एक अपना अनुभव है काम करने का।
यस,
और राजन विचारे दस साल रहे, इसके लिए उनको लोग जानते, अगर नहीं तो पहली बार आए तो उनको भी कौन जानता था, तो सभी ने मोदी जी के नाम पे ही वोट दी। और नरेश मस्के जी तो उनकी तुलना में उनको ज़्यादा लोग जानते क्योंकि मेयर रह चुके थे और हम सब उनके काम को जानते क्योंकि मैं भी शहर का मेयर था, वो भी मेयर थे और ज़मीन से काम करने वाला, क्योंकि असली नॉलेज तो वहीं से आता है, गली की गटरों से, लाइट से, आम आदमी की जनता की समस्या से आता है। तो नरेश मस्के जी एक अच्छे उम्दा कार्यकर्ता साबित होंगे, एक अच्छे नेता साबित होंगे, हमारा विश्वास है। सेना भाजपा की हमारी क्या डिमांड थी, मांग थी, लड़ाई थी, वो अपनी जगह पे, लेकिन अगर जो बेस्ट होता है उसी में से चुना जाता है। तो इस क्षेत्र में शिवसेना के पास जो बेस्ट था उसमें इनको चुना गया है, तो स्वाभाविक है पार्टी ने भी उनको चुना है, तो उनके अंदर कुछ गुण हैं इसलिए उनको चुना है। एनडीए ने भी अपना समर्थन दिया है, तो स्वाभाविक है उसमें कार्यशैली होगी इसलिए दिया है। और हमें विश्वास है कि वो कुछ ना कुछ अच्छा इस शहर के लिए करेंगे। तो मैं जनता से यही कहूँगा कि धनुष्य बाण का बटन दबाए और नरेश म्हस्के जी को विजय बनाए। नरेश म्हस्के जी आपको निराश नहीं होने देंगे, ये हमारा विश्वास है।